Good day to all of you. मैं उम्मीद करता हूँ अभी तक आपको जो सिखाया गया है, आप उसे याद रखेंगे। यह क्लास आपकी प्रैक्टिस की क्लास है, क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि क्लास का पहला दिन आप कुछ नया सीखते हैं और उसके बाद आप उसका और अभ्यास करते हैं। आपने अभी तक जो भी सीखा है वह राइटर का महत्वपूर्ण भाग है, क्योंकि भविष्य में आप इसे ऑफिस के कार्यों के लिए उपयोग में ला सकते हैं, जो कि आपको बहुत मदद करेगा। आइए क्लास शुरू करने से पहले कुछ रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं अलाइनमेंट का उपयोग क्यों करते हैं? अलाइनमेंट से आप टेक्स्ट या पैराग्राफ को अपने अनुसार पेज में सेट कर सकते हैं। आप टेक्स्ट या पैराग्राफ को लेफ्ट, राइट या फिर सेंटर में भी ला सकते हैं। अलाइनमेंट कितने प्रकार की होती हैं? अलाइनमेंट चार प्रकार की होती है, लेफ्ट, राइट, सेंटर और जस्टिफाई अलाइनमेंट। फ़ॉन्ट कलर का उपयोग क्यों करते हैं? फ़ॉन्ट कलर से आप टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं हाईलाइटिंग कलर और बैकग्राउंड में क्या अंतर होता है? हाईलाइटिंग कलर में जहां तक आप लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करेंगे वहीं तक टेक्स्ट या पैराग्राफ के पीछे कलर आएगा। बैकग्राउंड कलर में पूरी लाइन या पैराग्राफ के पीछे पीछे कलर आ जाएगा। इसमें सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें आप जिस लाइन या पैराग्राफ पर कर्सर रखेंगे वह लाइन या पैराग्राफ पर वह कलर आ जाएगी। बोल्ड करने की शॉर्टकट कमांड क्या होती है और बोल्ड करने से क्या होता है? बोल्ड करने की shortcut command control plus B होती है और बोल्ड से आप टेक्स्ट को गहरा मतलब कि आप टेक्स्ट को डार्क कर सकते हैं। इटैलिक की शॉर्टकट कमांड क्या होती है? इटैलिक की shortcut command control plus I होती है। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फाइल को ओपन करें। अगर फाइल को ओपन करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से ओपन करना सीखें। आज आप वीडियो को देखकर एक नए तरीके से फाइल को ओपन करना सीखें। सबसे पहले आप डेस्कटॉप पर ओपन ऑफिस लिखे फाइल अथवा उसके सिंबल को ढूंढना होगा, जैसे कि सामने वीडियो में दिखाया गया है। अब ऐसे ही सिंबल अपने डेस्कटॉप पर ढूंढें और उस पर अपने माउस या टचपैड के द्वारा पॉइंटर को लेकर जाएं और वहां पर लेफ्ट बटन से एक साथ में दो बार क्लिक करें। फिर आपके सामने दिखाए जा रहे वीडियो की तरह एक विंडो आ जाएगी। यहाँ पर ओपन ऑफिस के बहुत से कंपोनेंट्स दिखाई दे रहे होंगे।
इस विंडो को आप क्विक स्टार्ट विंडो कहते हैं। यहाँ पर आपको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के लिए उस पर एक बार लेफ्ट बटन से क्लिक करें, जिससे कि आपकी ओपन ऑफ़िस राइटर की फ़ाइल ओपन हो जाएगी। आइए जानते हैं आज की कक्षा में आप सब क्या सीखेंगे। आज की कक्षा में आप सब पहले टाइपिंग करेंगे, उसके बाद फॉर्मेटिंग टूल बार की मदद से आप उन सभी ऑप्शन जैसे कि अलाइनमेंट का अभ्यास करना, राइटिंग चेंज करना, साइज़ को बढ़ाना अथवा छोटा करना, कलर करना, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन इत्यादि का रिवीजन करेंगे। क्या आप सभी ने राइटर की फ़ाइल को ओपन कर लिया है या नहीं? अगर नहीं तो आप फिर वीडियो को देखें। आइए अब क्लास शुरू करते हैं। अब आप सामने दिए गए पैराग्राफ को देखकर टाइप करें, उसके बाद बताए जा रहे एक एक ऑप्शन की फॉर्मेटिंग करें। क्या आपने पैराग्राफ को टाइप कर लिया है? सबसे पहले अलाइनमेंट का अभ्यास करते हैं। आप सबने जो लाइन टाइप की है उसके अलाइनमेंट सेट करें और बताएँ कि कौन से अलाइनमेंट से क्या होता है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि लेफ्ट अलाइनमेंट कैसे करते हैं। अलाइनमेंट सेट करने के लिए आप टाइप करने से पहले या टाइप करने के बाद भी अलाइनमेंट कर सकते हैं। लेफ्ट अलाइनमेंट जो होता है बाय डिफ़ॉल्ट आपके पेज में सेट होता है। जब भी आप राइटर के पेज को ओपन करेंगे तो यह आपका जो टाइप करने का नियम होगा वह लेफ्ट में ही आएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप जब भी अपने राइटर के पेज को ओपन करेंगे और टाइप करना शुरू करेंगे तो वह लेफ्ट अलाइनमेंट में ही होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सेंटर अलाइनमेंट से क्या होता है। जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे, आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, अलाइनमेंट आप टाइप करने से पहले और टाइप करने के बाद भी कर सकते हैं। सेंटर अलाइनमेंट करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार के अंदर सेंटर अलाइनमेंट पर लेकर आएँ और क्लिक करें, जिससे कि आपका कर्सर राइटर के सीट के बीच में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप इसमें टाइप कर सकते हैं। आप जो भी टेक्स्ट टाइप करेंगे वो आपके राइटर के सीट पर बीच में आएगा। तो इस तरह से आप सेंटर अलाइनमेंट कर सकते हैं।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि राइट अलाइनमेंट कैसे सेट करते हैं। राइट अलाइनमेंट सेट करने के लिए आप टाइप करने से पहले या टाइप करने के बाद भी राइट अलाइनमेंट कर सकते हैं। जैसे कि अभी आपने लेफ्ट अलाइनमेंट किया, सेंटर अलाइनमेंट किया, अब आप सभी राइट अलाइनमेंट करेंगे। सेंटर अलाइनमेंट के बाद आपने एंटर बटन का उपयोग किया, उसके बाद अपने पॉइंटर को राइट अलाइनमेंट पे लेकर आए और उसके बाद अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि आपका कर्सर राइटर के सीट पे दाहिने साइड आ जाएगा। अब यहाँ पे आप टाइप करें तो देखें आप जो टाइप कर रहे हैं वो राइट से पीछे की तरफ जा रहा है। तो यह होता है आपका राइट अलाइनमेंट। इसके लिए आप shortcut command control plus R का उपयोग कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि जस्टिफाई अलाइनमेंट कैसे करते हैं और इससे क्या होता है। आप सभी अपने जो पेज पर टाइप किया, सीट पर टाइप किया, उसे सेलेक्ट कर लें और उसके बाद अपने पॉइंटर को जस्टिफाई अलाइनमेंट जो कि वीडियो में दिखाया जा रहा है इसके ऊपर लेकर आएं और अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि आपका टेक्स्ट जस्टिफाई हो जाएगा। क्या आपने अलाइनमेंट के बारे में सीख लिया है कि कैसे अलाइनमेंट करते हैं? अब हम फ़ॉन्ट कलर के बारे में सीखेंगे। अब आप एक एक लाइन को सेलेक्ट करें जैसा कि आपको बताया जा चुका है। लाइन सेलेक्ट कैसे करते हैं, उन बताए गए तरीकों का उपयोग करके एक एक लाइन को सेलेक्ट करें और फिर फ़ॉन्ट कलर की मदद से उसका फ़ॉन्ट कलर चेंज करें और यह बताएं कि फ़ॉन्ट कलर चेंज हुआ या नहीं। अगर कोई समस्या हो रही है तो आप सामने दिखाए जा रहे वीडियो को देखें और सीखें कि कैसे फ़ॉन्ट कलर को चेंज करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप सभी अपने टेक्स्ट, लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने के बाद आप अपने कर्सर या पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार के अंदर ए लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
और इस छोटे से जो तीर दिख रहा है यहाँ पे ड्रॉप डाउन बॉक्स, इस पर क्लिक करें। उसके बाद एक बॉक्स ओपन होगा, जिस बॉक्स के अंदर बहुत सारे कलर मौजूद हैं, उनमें से आपको किसी एक कलर को सिलेक्ट करना है तो वह कलर आपके टेक्स्ट पर आ जाएगा, यानी कि जो आपने टाइपिंग किया है उसके ऊपर आ जाएगा। अब आप सभी हाईलाइटिंग कलर की मदद से लाइन को हाईलाइटिंग करके दिखाएं। जिनको नहीं पता है कि लाइन और पैराग्राफ को कैसे हाईलाइटिंग करते हैं तो आप दिखाए जा रहे वीडियो की मदद से सीखें और फिर हाईलाइटिंग करके दिखाएं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि हाईलाइटिंग कलर को कैसे करते हैं और इससे क्या होता है। अब आप सभी नेक्स्ट लाइन को सेलेक्ट करें। हाईलाइटिंग कलर करने के लिए आप सभी अपने टेक्स्ट या पैराग्राफ या लाइन को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और उसके बाद अपने कर्सर या पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार के अंदर लेकर आएं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ए बी लिखे हुए ऑप्शन पर और इस छोटे से एरो पे क्लिक करें, जो कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर से आप कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं और वह आपके टेक्स्ट के लाइन के पीछे वो अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरह से आप हाईलाइटिंग कलर कर सकते हैं। क्या बता सकते हैं कि दिखाए जा रहे चित्र में एक आइकन को दिखाया गया है, इसे क्या कहते हैं? यह background color का आइकन है। इसे आप background color को चेंज कर सकते हैं। अब आप फिर से लाइन को सेलेक्ट करें और background color की सहायता से कलर चेंज करें और फिर बताएं कि background color चेंज करने से क्या होता है। अगर आपको background color करने में कोई समस्या हो तो दिखाए जा रहे वीडियो की मदद से background color चेंज करें। आइए अब background color को करना सीखते हैं। background color और हाईलाइटिंग कलर दोनों का उपयोग टेक्स्ट के पीछे का कलर चेंज करने के लिए किया जाता है, लेकिन दोनों में बहुत छोटा अंतर होता है, क्योंकि हाईलाइटिंग कलर से आपने जहां तक टेक्स्ट लिखे हुए हैं उसको सेलेक्ट करके उसके पीछे का कलर चेंज कर सकते हैं, लेकिन background color में आपके पेज के पूरे लाइन अथवा पैराग्राफ के पीछे कलर कर देगा। इसमें सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस कर्सर को वहाँ पर रखना होता है जहाँ आपको background color करना होता है। आप फॉर्मेटिंग बार के अंदर अपने कर्सर या पॉइंटर को लेकर आएँ और यहाँ पे लेफ्ट बटन को क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे बहुत सारी कलर है, इनमें से कोई एक कलर को सेलेक्ट करें और देखें आपके लाइन जो आपने टेक्स्ट टाइप किया है उसके पीछे का कलर चेंज हो गया है। तो इस तरह से आप बैकग्राउंड के कलर को चेंज कर सकते हैं। आप background color को सेलेक्ट करके और बिना सेलेक्ट किए हुए भी कलर चेंज कर सकते हैं। अब आप सभी अपने पैराग्राफ की हर एक लाइन के आगे बुलेट्स और नंबरिंग लगाएँ। जिनको बुलेट्स और नंबरिंग का उपयोग करना नहीं आ रहा है वह दिखाया जा रहा है वीडियो की मदद से बुलेट्स और नंबरिंग लगाना सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि बुलेट्स एंड नंबरिंग कैसे इंसर्ट करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बुलेट्स एंड नंबरिंग हम किसी अपने इम्पोर्टेंट लाइन को दिखाने के लिए बुलेट्स और नंबरिंग का यूज़ करते हैं। जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे हैं कि कर्सर एक लाइन के पहले ब्लिंक कर रहा है। इसको अगर आपको बुलेट्स या नंबरिंग में दिखाना है तो आप अपने पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार के अंदर लेकर आएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब इस पे आप अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक करें। अब यहाँ पे वन नंबर इंसर्ट हो जाएगा, यानी कि एक लिखा हुआ नंबर आ जाएगा और उसके साथ में नंबरिंग का या बुलेट्स एंड नंबरिंग का बॉक्स आ जाएगा। इस बॉक्स के अंदर आप अपने बुलेट्स एंड नंबरिंग को सेट कर सकते हैं। अगर आपको दूसरा नंबर चाहिए तो आपको कुछ नहीं करना होगा, बस आप एंटर बटन का उपयोग कीजिए, दूसरा नंबरिंग आ जाएगा। अगर आपको इसे हटाना है तो आप बताए गए तरीके से भी हटा सकते हैं। तो इस तरह से आप नंबरिंग का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि बुलेट्स कैसे इंसर्ट करते हैं। बुलेट्स को इंसर्ट करने के लिए आप अपने पॉइंटर को यहाँ पर लेकर आए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और उसके बाद आप अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि एक बुलेट्स आ जाएगा। उसके बाद आपको जिस लाइन या अगले लाइन में एक और बुलेट चाहिए तो आप एंटर बटन का उपयोग कर सकते हैं।
इसको हटाने के लिए जैसे नंबरिंग को हटाया था, वैसे ही आप इसे भी हटा सकते हैं। अब आप फॉर्मेटिंग बार के पहले ऑप्शन का रिवीजन करेंगे। सबसे पहले आप लाइन के राइटिंग को चेंज करके दिखाएँ। इसके लिए सबसे पहले एक एक लाइन को सेलेक्ट करें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेक्स्ट के राइटिंग को चेंज कैसे करते हैं। इसके लिए आप फ़ॉन्ट नेम का प्रयोग करेंगे। आप सभी अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेटिंग बार के अंदर जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, उस पर क्लिक करें। एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर बहुत सारी राइटिंग उपलब्ध रहती हैं। इनमें से आपको जो भी अच्छा लगे उसे सेलेक्ट करना होता है। अगर आपको ऊपर देख के तरफ़ देखना है तो यहाँ पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जिसको आप सेलेक्ट करेंगे उस पर अपने पॉइंटर को लेके जाएँ और लेफ़्ट बटन को क्लिक कर दें तो वह राइटिंग आपके लाइन या पैराग्राफ पे अप्लाई हो जाता है। इस तरह से आप अपने लाइन या पैराग्राफ की राइटिंग को चेंज कर सकते हैं। अब अगली लाइन में आप सभी टेक्स्ट के साइज़ को बढ़ाएँ और कम करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो रही हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फ़ॉन्ट साइज़ कैसे करते हैं, या आप लाइन या पैराग्राफ के टेक्स्ट की राइटिंग को बढ़ाते या कम कैसे करते हैं। सबसे पहले आप सभी अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेटिंग बार के अंदर जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पर अपने पॉइंटर को लेकर आएँ और टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें। इस बॉक्स के अंदर आपको नंबर्स दिए गए हैं। जो नंबर बढ़ते हुए क्रम में दिख रहा है, अगर उधर की तरफ़ लेकर जाएँगे तो आपके टेक्स्ट के राइटिंग बड़ा हो जाएगा। तो जो भी राइटिंग लेना हो, फ़ॉन्ट साइज़ लेना हो, आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने टेक्स्ट के साइज़ को बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। अगली लाइन को बोल्ड करें। अगर कोई समस्या हो रही हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि बोल्ड कैसे करते हैं। बोल्ड करने के लिए सबसे पहले आप अपने टेक्स्ट या पैराग्राफ को सिलेक्ट करें।
सेलेक्ट करने के बाद आप फॉर्मेटिंग बार के अंदर बी लिखे हुए ऑप्शन पर पॉइंटर को लेकर जाएँ और उसके बाद टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि आपका लाइन या पैराग्राफ बोल्ड हो जाएगा। फिर से आप सब इटैलिक करें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इटैलिक कैसे करते हैं। इटैलिक करने के लिए सबसे पहले आप सभी अपने टेक्स्ट या लाइन पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद आप फॉर्मेटिंग बार के अंदर, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आई लिखे हुए ऑप्शन पर अपने कर्सर या पॉइंटर को लेकर आएँ और लेफ्ट बटन क्लिक कर दें, जिससे कि आपका टेक्स्ट या राइटिंग इटैलिक हो जाएगा, यानी कि तिरछा हो जाएगा। अब आप सब अंडरलाइन करें। अगर कोई समस्या हो रही हो तो वीडियो देखकर अभ्यास करें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अंडरलाइन कैसे करते हैं। आप सभी अपने टेक्स्ट लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद आप फॉर्मेटिंग बार के अंदर यू लिखे हुए ऑप्शन पर अपने कर्सर या पॉइंटर को लेकर आएँ और फिर यहाँ पे लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि आपके टेक्स्ट के नीचे लाइन आ जाएगा। तो इस तरह से आप अंडरलाइन कर सकते हैं। क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है। आप सभी अपने फाइल को क्लोज करें। अगर फाइल को क्लोज करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो को देखकर सीखें।
सभी अपने कर्सर को पेज के दाहिने साइड कोने में क्रॉस के बटन पर लेकर जाएँ और वहाँ अपने माउस या टचपैड के लेफ्ट बटन को दबा दें। आपकी स्क्रीन पर एक बॉक्स आ जाएगा जिस पर तीन ऑप्शन दिए गए होंगे, सेव, डिस्कार्ड और कैंसिल। क्योंकि हमें इस फाइल को सेव नहीं करना है, इसलिए हमें डिस्कार्ड वाले बटन पर क्लिक करें, जिससे फाइल क्लोज हो जाएगी। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। अगर कंप्यूटर को शट डाउन करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब सीखते हैं कि हम कंप्यूटर को शट डाउन कैसे करते हैं। आप सभी अपने पॉइंटर को स्टार्ट बटन पर लेकर आएँ। इस स्टार्ट बटन पर अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को एक बार क्लिक करें। जैसे ही आप लेफ्ट बटन को क्लिक करेंगे, एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको शट डाउन लिखे हुए ऑप्शन को ढूंढना है। इस शट डाउन ऑप्शन पे पॉइंटर रखने के बाद अपने टचपैड या माउस का लेफ्ट बटन क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका कंप्यूटर शट डाउन हो जाएगा, यानी कि बंद हो जाएगा।
आज की कक्षा में आप सभी ने फॉर्मेटिंग बार के सारे ऑप्शन जैसे कि font name, font size, bold, italic, alignment, font colour, highlighting colour और background color इत्यादि, इन सभी ऑप्शनों का रिवीजन किया।